नवस्कार दोस्तों, आज हम साइन्स पर नया वीडियो बना रहे हैं। रेल्वे की प्रिक्षे नजदीक हैं। और साइन्स बहुती महतपूर्ण है। इसलिए हम साइन्स पर नया वीडियो बना रहे हैं। साइन्स, साइन्स सबद लेटिन बासा का सबद है। लेटिन भाहसा प्राचिन अंग्रेज्जी को लेटिन भाहसा कहते हैं साइन्स अबद की उत्पत्ति साइन्टिया से वी है जिसका अर्थ है नोलेज अब बात करते हैं राष्टे विज्ञान दिवस कब मनाते हैं 28 परवरी को हम राष्टे विज्ञान दिवस मनाते हैं रमन परबाव की खोज 28 परवरी 1928 को सीवी रमन ने की थी इसी खोज की याद में हम राष्टे विज्ञान दिवस 28 परवरी को मनाते हैं इसी खोज के लिए बोतिकी का नोबेल पुरुषकार मिला था इने 1930 में चलिए यहाम थोड़ा आपको नोबेल पुरुषकार के बारे में बताएंगे देखे दोस्तों नोबेल पुरुषकार अलफ्रेड नोबल की याद में दिये जाते हैं बात करें इनकी सुवात कभूई उन्नी सो एक में प्रारम में कितने छेत्र में मिलता था पाथ छेत्रों में लेकिन बात करें वर्तमान में कितने छेत्रों में मिलता है छे छेत्रों में चलिए अब हम बात करते हैं कि अर्द सास्तर का नोबेल की गोशना कब की गई 1967 में की गई हम आपको बता दे कि अलफ्रेड नोबल डाइनोमाइट का विसकार किया था उसने स्विडिस वेगैनिक थे एव वाई थे इनकी मृत्यों हो गई की मृत्यों हो जाने के बाद जो इनकी संपत्ती से ब्याज आता है परतिवर्श कुसी की याद में नोबेल पुरुषकार दिये जाते हैं अल्फ्रेड नोबल की याद में दिये जाते हैं अर्ध सास्तर का पहली बार नोबल पुरुषकार कब दिया गया उनिस सो नहेंतर में चलिए बात कर रहे हैं नोबल पुरुषकार कौन सा देश जारी करता है स्वीडन कि सथान पर दिये जाते हैं, स्टोक होम में दिये जाते हैं, स्विडन की राजधनी स्टोक होम में नोबल पुरुषकार दिये जाते हैं, चलिए अब बात करें, सान्ती का नोबल पुरुषकार कौन सा देश जारी करता है, नार्वे, अगर स्थान की बात आए कि स्थान पर दिए जाते आशो नार्वे के रजधनी असलो है सबसे हिए अमलिय व Origin कि यह ती इन नोर्वे में होती है मध्य रात्री का सूर्य भी न॔र्वे हिं दिकतम नोबल पुरुषकार तीन वेक्ति को दिया जा सकता है कमसे कमें एक वेक्ति को दिया जा सकता है चलिए अब बात कर रहे हैं हमने नोबल पुरुषकार से तुलना की गई और उसे एसिया का नोबल पुरुषकार का गया एसिया का नोबल पुरुषकार किसे कहा जाता है रमन मैगसेश पुरुषकार को कौन सा देश जारी करता है वह या फिलिपिन्स देश जारी करता है एशया का नोबिल पुरुष्कार कहते हैं जारी करने वाले देश की बात आये तो फिलिपिंस फिलिपिन्स की राजधानी मनिला है, चलिए अब बात कर रहे हैं विज्ञान की साखाएं, विज्ञान की तीन साखाएं हैं, बोतिक विज्ञान, रासाइनिक विज्ञान, जी विज्ञान, चलिए बोतिक विज्ञान की बात कर रहे हैं, बोतिक विज्ञान का जनक सर आईज आईजेक न्यूटन हिनों ने पुस्तक लिखी थी उसकी बात कर रहे हैं हम आईजेक न्यूटन वेरी इंपोर्टेंट किस्चन दिली पुलिस में आया हुआ है पुस्तक की बात करें प्रिंसिपिया पुस्तक 1687 में लिखी सर आईजेक न्यूटन ने इसमें गती के तीन नियम बताए गती के तीन नियम किस पुस्तक में बताए गए प्रिंसिपिया पुस्तक में किस ने बताए भया सर आईजेक न्यूटन ने पर्थम नियम कोई जड़त्तों का नियम भी कहते हैं चलिए अब बात करें रसायन विज्ञान रसायन विज्ञान का जनक लेवाई सिये या केमेस्ट्री फादरोफ केमेस्ट्री लेवाई सिये जी विज्ञान यानिकी बायोलोजी बायोलोजी या जीव ज्ञान का जनक अरस्टू, अरस्टू किस देश का था, यूनान का, अरस्टू का सिच्चे कोन था, सिकंदर, सिकंदर का गुरू कोन था बया अरस्टू, अरस्टू का गुरू कोन था, सुक्रात, सुक्रात का भी एक गुरू था, प्लेटू, करमिक आगा है यूनान के लिखकों का चलिए वह आप बात करते हैं बायोलोजी जीव विज्ञान बायोलोजी दो सब्दों से मिलकर बना है बायो पलस लोजी बायो का अर्थ जीव लोजी का अर्थ होता है अध्यन करना जीव विज्ञान की वैसाखा जो हमें जीव जन्तों का अध्यन कराती है बायोलोजी कहलाती है यह जीव जन्तों का विज्ञान का अध्यन बायोलोजी बात करें जीव विज्ञान का जनक अर्थ जीव विज्ञान के जनक की बात आए अर्थ जहां भी लोजी सबद आये केलो लोजी यानि लोजी आया हुआ है केलो लोजी लोजी सवदकार था द्धन केलो लोजी सुंदरता का अध्धन अब हम कुछ ऐसे सवद बोल रहे हैं जिनके अंत में लोजी आएगा सोरोलोजी चिपकलियों का अध्धन सीरोलोजी एंटिजन वे एंटी बाडिज का अध्धन हीमेटोलोजी रक्त का अध्धन सेरोलोजी चिपकली का अध्धन ओनकोलोजी कैंसर का अध्धन यानि लोजी सवदकार थी होता है अध्धन चलिए अब हम बात करते हैं जीविज्य जीव विज्यान सबद का सुरपर्थम प्रयोग किसने किया या जीव विज्यान सबद सुरपर्थम किसने बनाया कब बनाया बात करें तो 1802 में किसने बनाया लैमार्क ने लैमार्क किस देश का था फ्रांस का वांस्पती विज्यानिक था टिवरेंस ये जर्मनी का था ये जन्तु विग्यानिक था इन दोनों ने मिलकर एक सबद बनाया जीविज्ञान या बाइलोजी जीविज्ञान सबद किसने गड़ा टिवरेंस वे लेमार्क ने चलिए आप बात करते हैं जीविज्ञान की साखाएं जीविज्ञान की साखाएं वन्सपती विज्ञान यानि की बोटनी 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 ग्रिक बाहसा का सबद है वन्सपती विज्ञान का जनक थियो फ्रेस्टस विज्ञान की वैशाखा जो आमें पेड़ पोदो का द्यन कराती है बोटनी या वन्सपती सास्तर कहलाता है चलिए बात करें जन्तु विज्ञान या जूलोजी ये भी गरिक बाहसा का सबद है जन्तु विज्ञान के जनक की बात करें अरश्टू बात कर रहे हैं सुक्सम विग्यान सुक्सम विग्यान माइक्रो बायोलोजी का जनक लूई पास्चर चलिए अब हम बात कर रहे हैं पुस्तक की वंस्तु विग्यान का जनक थियो फ्रेस्टस को का जाता है चलिए अब बात करते हैं इसकी पुस्तक की हिनों ने पुस्तक लिखी हिस्टोरिया प्लानेटम पुस्तक के लेखा कौन है थियो फ्रेस्टस किसके बारे में वंस्पती के बारे में अब बात कर रहे हैं अरस्तु की पुस्तक, Historia Animal, पुस्तक के लेका कौन थे अरस्तु, अरस्तु ने इस पुस्तक में किसके बारे में बताया है, जन्तु के बारे में बताया है, अब बात कर रहे हैं चिकित्षा सास्तर का जनक, Hippocritus, चिकित्षा सास्तर के बच्चों को सपत दिलाई जाती है, Hippocritus की, चरक सहित्ता पुस्तक किसने लिखी थी चरक ने, चरक का राजवेद था, बात करें राष्ट्य चिकित्षक दिवस एक जुलाई, विधान्चंद राई की याद में एक जुलाई चिकित्षक दिवस मनाते हैं, अगर दोस्तों आपको अमारा वीडियो अच्छा लगे, तो शेयर कोमेंट करना ना भूलें,